वस्अप गाइस आप सभी का स्वागत है Clever Hacker बिल्कुल ही नए YouTube चैनल पर तो इस चैनल में हम बात करेंगे Cyber Security Related Content जैसे की Hacking, Python, Shell Coding, Linux, Scripting, Card Hacking, SCADA, Networking, IoT, Social Engineering, Exploitation और बहुत सारा हुच तो सबसे पहले मैं start करूंगा Web Application Fantastic की Series को तो चलिए शुरू करते हैं Who am I? I am a certified hacker and I have completed my certification from various organizations मैं एक independent security researcher हूँ मैं देखता हूँ Cyber World में क्या नई inventions हो रही है और क्या latest sell रहा है उसके related मैं projects बनाता हूँ I have over 8 years of knowledge in cyber security मैंने यह सारी knowledge books, teachers, websites, videos and बहुत सारे resources से gain की है और मैं सारी knowledge आप सभी में भाटूंगा और upcoming videos में बहुत सारे content लेके आने वाला हूँ मैं एक web application and network pen tester हूँ और मैं काफी companies में web application pen testing करता हूँ जैसे कि मैं vulnerabilities निकालता हूँ उनके servers, websites, applications में और import करता हूँ इने तो मैं एक python programmer हूँ upcoming videos में ये भी बताऊंगा कि python से कैसे automation पे लेके आते हैं और कैसे tools बनाते हैं जो हमें hacking में बहुत help करेंगे जैसे कि जो चीज़े हमें manually करने पड़ती है जैसे bug find करने पड़ते हैं और हमें खुद manually click करना पड़ता है, type करना पड़ता है और python ये चीज़ बहुती easily कर देगी मैं interested हूँ hardware hacking और IoT में और मैंने बहुत सारे projects पना हैं इस पर जैसे कि network jammers and home security related projects I am certified over 20 plus organizations अगर किसी को help चाहिए और कोई doubt है तो आप मेरे twitter handler पे मुझे contact कर सकते है its pub security means pub sac चलिए आगे बढ़ते हैं तो सबसे पहले the http protocol तो http क्या है http is hypertext transfer protocol ये एक client server based architecture है जिसमें client एक browser है और server एक website जो website हमें खोल ली है तो server उसका content हमें provide करता है client को तो ये request response model है to serve resources जैसे कि मैं client हूँ और मैं request करता हूँ कि मुझे website में से ये चीज़े चाहिए और website के मुझे page चाहिए तो जो server है वो हमें database में से वो सारा content provide करता है तो जो resources होते हैं वो identify होते हैं URI और URLs की form में जैसे कि http और proper URLs websites के होते हैं जैसे कि google.com तो इसमें basically 3 versions है जो भी चल रहे हैं 1.0, 1.1 and 2.0 1.0 firstly starting में ये use होता था और अब भी कई जगा भी use होता है इसमें जो connection है वो सिर्फ एक पार ही response करता है और उसके बाद automatically connection बंद हो जाता है 1.1 में ये है कि हम वही connection को दुबार से use कर सकते हैं जैसे कि अगर हम request पेज़ते हैं तो वह connection बंद नहीं होता तो वह alive रहता है तो जो 2.0 चल रहा है और उसमें multiplexing है speeding process है जैसे कि हमें कुछ भी खोलना है तो वह बहुत speed से हमें content provide करता है और multiple time पे बहुत सरी request हम कर सकते हैं और उसका response आ सकते हैं हमें तो जो 2.0 है वह 1.1 के base पे ही चलता है तो चलिए slides को बंद करते हैं और हम practically start करते हैं तो हम सबसे पहले curl करेंगे में www.google.co.in तो इसमें हम यह सारा content जो देख रहे हैं यह actually हमरे browser है जो request भीजता है और जो हमें output आता है तो इस form में आता है तो जो browser है वो इस form को हमें visual form में convert कर देता है तो basically जो browser है वो एक viewer है हम कह सकते है HTML viewer तो हम इसमें देख सकते हैं स्टार्टिंग में आपको नहीं समझा रहा तो यह आपको जिस्ट overview है कि browsers कैसे request पेज़ते हैं और हमें कैसे वो शो करता है तो चलिए हम यह देखते हैं कि वाइर शॉक में क्या हो रहा है अगर हम देखें कि वाइर शॉक में यह कैसे काम करता है और visually क्या चीज़े हो रही है तो हम फिर से यह command run करेंगे www.google.co.in तो यह आगया फिर से request और इसमें भी हमें response है 200 okay तो अगर हम देखें तो इसमें बहुत सारा सर्फिंग की वज़े से connection जा रहे हैं तो यह ढूनना बहुत मुश्किल है कि कहां पे क्या request आ रही है तो हम इसमें filter add करेंगे http.request.method equal equals get तो यह हमने get request की थी तो इसमें यह सारा आजएगा की frame में क्या चीज़े हुई है Ethernet IPv4 यूज हो रहा है IP protocol version 4 transmission TCP and hypertracks transfer protocol अगर यह सारी terms आपको भी मुश्किल लग रही है तो no worries just आप देखिए कि कैसे http 1.1 अभी work कर रहा है और confusion आपको मैं अगली वीडियो में clear कर दूँगा तो ऐसे यह work करता है जैसे user ने browser खोला server database में से वैसे यह request देगा और http की form में आएगा तो यह सभी हमने perform किये थे get http 1.1 में response आया था 200 ओके तो अगली वीडियो में मैं यह बताऊंगा कि manually यह सारा कुछ कैसे करते हैं कि हमें कौनसी request page नहीं है जैसे 1.1, 1.0 या 2.0 और हम उसमें response चेक करेंगे कि कैसे website response करती हैं और वो सारा कुछ मैं आपको netcat से दिखाऊंगा कि manually कैसे होते हैं चलिए अगली वीडियो में मिलते हैं जयाँ मैं झाल